तो नमस्कार दोस्तों, raja babu naisarai यूट्यूब चैनल की सन 2001 की सीरीज में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। कल हमने सन 2001 में पहले पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली ऑडियो कैसेट कभी खुशी कभी गम का रिव्यू आपको दिखाया। यदि आपने नहीं देखा तो इधर आई बटन में लिंक दे रहा हूं, उस पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। ब्लॉकबस्टर मूवी थी और उसने ही प्यारे उसके गाने थे। तो आज हम जो कैसेट दिखाने वाले हैं वो दूसरे पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकी थी और इसकी 30 लाख ऑडियो कैसेट बिक गई थी और उन 30 लाख ऑडियो कैसेट में से दो कैसेट हमारे पास हैं। फिल्म का नाम है mujhe kucch kehna hai। बहुत ही शानदार ऑडियो कैसेट है, बहुत ही शानदार मूवी थी, आपने देखी होगी, tusshar kapoor एवं kareena kapoor की। तो चलिए फिर चलते हैं सन 2001 के दशक में और देख लेते हैं दूसरे पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली ऑडियो कैसेट mujhe kucch kehna hai का म्यूजिक भरा रिव्यू। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं सन 2001 में दूसरे पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली ऑडियो कैसेट, फिल्म का नाम है mujhe kucch kehna hai और इसकी हमारे पास दो कैसेट हैं। वैसे तो दोनों मास्टर हैं, लेकिन यदि हमारी भाषा में देखें तो ये मास्टर है, ये रेगुलर है। कल हमने जिस फिल्म का रिव्यू किया था उसका नाम है कभी खुशी कभी गम, जो कि नंबर वन पर बिकी थी। यदि आपको इसका रिव्यू देखना है तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर कर देख सकते हैं या आई बटन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। तो चलिए कैसेट दिखाने से पहले हम थोड़ी सी जानकारी आपको फिल्म के बारे में बता देते हैं। mujhe kucch kehna hai सन 2001 में आई एक ज़बरदस्त हिंदी भाषा की फिल्म थी जो कि रोमांटिक एवं ड्रामा से भरपूर थी। इस फिल्म में मुख्य भूमिकाओं में tusshar kapoor, kareena kapoor, दिलीप ताहिल, अमरीश पुरी एवं दोस्तों हेमंत पांडे नजर आए थे। फिल्म का डायरेक्शन किया था सतीश कौशिक ने। फिल्म के प्रोड्यूसर थे vashu bhagnani. इसके गाने बड़े ही शानदार थे, तो उन शानदार गानों को लिखा था Sameer अंजान ने। उसी प्रकार इसका म्यूजिक भी अच्छा था, तो म्यूजिक दिया था Anu Malik साहब ने। और फिल्म रिलीज हुई थी 25 मई सन 2001 को और बॉक्स ऑफिस पर मुझे कुछ कहना सुपर हिट साबित रही थी। तो सबसे पहले हम ये वाली कैसेट आपको दिखाएंगे, चेक कर लीजिए। mujhe kucch kehna hai कि मास्टर कैसेट टिप्स के बैनर तले आई। यहाँ पर tusshar kapoor, kareena kapoor का फोटो, टिप्स का लोगो और यहाँ पर लिखा है mujhe kucch kehna hai। प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, म्यूजिक की सारी जानकारी लिखी हुई है जो कि अभी आपको मैंने पढ़कर भी बताई थी। इधर लिखा है mujhe kucch kehna hai और कई दर्शकों की फेवरेट ये ऑडियो कैसेट है, मुझे पता है। यदि आपकी फेवरेट हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। रही बात बैक साइड में, तो बैक साइड में इसके गाने हैं, टोटल हैं 8 गाने। और इधर kareena kapoor और tusshar kapoor का फ़ोटो देख सकते हैं। उस ज़माने में इसकी कीमत थी 55 रुपये। और पैकिंग देख लेता हूँ मैं, पैकिंग कब की है। ये मास्टर कैसेट है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। इसकी पैकिंग है 3/2001 की, मतलब ये मास्टर कैसेट है। चलिए देख लीजिए, तो ये रही mujhe kucch kehna hai की मास्टर कैसेट। ये साइड ए है, यहाँ पर लिखा है mujhe kucch kehna hai, और ये है इसकी साइड बी। कैसेट की कंडीशन अभी भी शानदार है। चलिए इसका बड़ा वाला पोस्टर देख लेते हैं। तो ये है इसका बैक साइड, यहाँ पर आप देख सकते हैं kareena kapoor एवं tusshar kapoor का फोटो, बीच में लिखा है mujhe kucch kehna hai, और बाकी फिल्म की सारी जानकारी आप पढ़ सकते हैं। और ये रही इसकी फ्रंट साइड। कौन सी साइड आपको ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और उस ज़माने में आपने ये फिल्म किस थिएटर में देखी थी वो भी आप बता सकते हैं, लेकिन गाने आपने ज़रूर सुने होंगे। तो आज हम आपको फिर से एक बार पुरानी यादें ताज़ा करवा देते हैं और सुना देते हैं mujhe kucch kehna hai के सुपरहिट गानों की झलकियाँ, वो भी audio cassette से। तो साइड ए का पहला गाना है, गाने के बोल हैं Maine Koyi Jadoo नहीं किया, तू ही मेरे पीछे आया पिया। आवाज़ दी है Preeti Pinky ने एवं babul supriyo ने।
कोई जादू नहीं किया, तू ही मेरे पीछे आया पिया, अखियां मिला के तूने दिल को चुराया।
साइड ए का दूसरा गाना सुपरहिट गाना, गाने के बोल हैं Jabse Dekha hai तेरे हाथ का चांद, मैंने देखा नहीं रात का चांद। आवाज़ दी है babul supriyo एवं alka yagnik ने।
ओ Jabse Dekha hai तेरे हाथ का चांद, मैंने देखा नहीं रात का चांद।
साइड ए का तीसरा गाना भी सुपरहिट गाना, गाने के बोल हैं Rabba Mere Rabba इस प्यार को मैं क्या नाम दूं। बहुत अच्छा गाना है और आवाज़ें हैं sonu nigam की।
इस प्यार को मैं क्या नाम दूं।
साइड ए में चौथा, जो कि इस फिल्म का Title song है, यह भी गाना सुपरहिट है। गाने के बोल हैं mujhe kucch kehna hai, आवाज़ दी है KK ने।
mujhe kucch kehna hai, mujhe kucch kehna hai.
चलिए साइड बी के गाने और सुन लेते हैं। साइड बी का पहला गाना भी ज़बरदस्त, गाने के बोल हैं दुपट्टा, इसमें आवाज़ दी है Anuradha Sriram ने।
ओ अगर करे दिल तेरा, आ रख दे dupatta mera.
साइड बी का दूसरा गाना भी ज़बरदस्त, गाने के बोल हैं Pyaar Re दिल मांगे प्यार रे, आवाज़ दी है KK ने।
प्यार रे दिल मांगे प्यार रे, प्यार रे दिल चाहे प्यार रे।
साइड बी का तीसरा गाना एक बार फिर से आ गया है, गाने के बोल हैं Jabse Dekha hai तेरे हाथ का चांद, आवाज़ दी है alka yagnik ने।
Jabse Dekha hai तेरे हाथ का चांद, मैंने देखा नहीं रात का चांद।
साइड बी का चौथा लास्ट गाना, ये गाना भी ज़बरदस्त है, गाने के बोल हैं Guncha Hai Gul Hai, आवाज़ दी है sonu nigam ने।
guncha है गुल है।
तो बताइए दोस्तों फिर कौन सा गाना आपका फेवरेट है और कौन सा गाना सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट सेक्शन में बताना और वीडियो को लाइक करना, क्योंकि इस प्रकार के वीडियो बनाने में दोस्तों बहुत मेहनत लगती है। तो आपका सपोर्ट की मुझे सख्त ज़रूरत है। तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। चलिए दूसरी कैसेट देख लेते हैं। तो ये रही दूसरी कैसेट, फिल्म का नाम है mujhe kucch kehna hai, टिप्स का लोगो। इसका पोस्टर उसके अपेक्षा थोड़ा सा अलग है। kareena kapoor, tusshar kapoor का फ़ोटो, सिर्फ बीच में लिखा है mujhe kucch kehna hai, इधर भी mujhe kucch kehna hai। सेम गाने आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी पैकिंग में थोड़ा सा अंतर होना चाहिए। तो उसकी तीन दो हज़ार एक की पैकिंग थी, इसकी पैकिंग है दोस्तों मैं चेक कर लेता हूँ, पाँच दो हज़ार एक की है और पचपन रुपये प्राइस है। तो ये भी मास्टर की कैटेगरी में आती है, लेकिन कैसेट इसमें रेगुलर रखी हुई है। ये साइड बी है, ये साइड ए है, यहाँ पर mujhe kucch kehna hai इसमें नहीं लिखा। और पोस्टर की बात करें तो पोस्टर भी बिल्कुल सेम है, कोई भी किसी प्रकार का अंतर नहीं है। इधर से अंतर है, उसमें थोड़ा अलग था, इसमें थोड़ा अलग है। तो उम्मीद करता हूँ सन 2001 में दूसरे पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली और आपकी फेवरेट audio cassette mujhe kucch kehna hai का रिव्यू आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे दबा लेना। चलिए फिर कल शाम के सात बजे मिलेंगे सन 2001 में तीसरे पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette के रिव्यू में। अब वो कौन सी audio cassette होगी, यदि आपने गैस कर लिया है तो ज़रूर बताना, नहीं कर पाए तो कल के वीडियो का आप वेट कर लेना। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।